जब से करे दिल निल्त जा, कभी दिल ना तूटे प्यार में तुम्हारे किसी आशिक को, तुम्हारी शादी का बहुत दुख है मामा, प्लीज ये मासूमियत का ढूंग रचाना बंद करो, आईशा वो जो कोई भी है, उससे कॉल करके कह दो कि तुम्हारी वो वीडियो नेट पे से डिलीट कर दे अगर ये बात हारिस तक पहुच गई ना तो वो खड़े खड़े तुम्हें तलाग दे देगा वो कौन सी वीडियो? तुम्हारी महंदी की वीडियो मैंने तो फिलाल एक ही वीडियो देखी है अगर तुम्हारी बेहाई के तमाशे इतने महीनों से कौन-कौन लोग देख चुके होंगे? उसमें ये भी लिखा है कि उसने मेरे साथ बेवफाई करके किसी और के साथ शादी कर लिए अगर तुमने किसी और से बादे कर रखे थे तो मेरे बेटे की जिंदगी में जहर क्यों गोला तुमने? मामा प्लीज! आपको कुछ गलत फहमी हुई है? मेरा यखीन करें मैं इसके बाहरे में कुछ नहीं जानती गलत फहमी हुई है? हाँ? देखो ये देखो अपनी आखो से ये लो तसली से पढ़नो ये कॉमेंट्स कितने ही लड़कों ने तुमारी खुबसूर्ती के कसीदे पढ़े हैं इसमें और कितने ही लोगों ने तुमारी बेवफाई का जिकर किया है? और दो चार ने तो ये भी लिखा है कि तुम उन्हें भी धोका दे चुकी हो अग्या यकीन करें आप तो खुद गवाए वहाँ पर कोई भी नहीं था तुमारे सेलिया तुझी ना उनमे से किसी के भाई के साथ उन्हें चकर चला लिया होगा प्लीज ये सब सेच रहे हैं ये जूट है मैं तुम्हें वाण कर रही हूं आशा जिस किसी ने भी ये हरकत किये न उसे कह दो कि ये विडियो जिलीज करने हैं वढ़ना अपनी बरबादी किसी दिन्वेदार तुम खोद होगी आँ कि आँ हुँ अँ और कितने ही लोगों ने तुमारी बेवफाई का जिकर किया है और दो चार ने तो ये भी लिखा है कि तुम उन्हें भी धोका दे चुकी हो अगर ये बात हारिस तक पहुंच गई ना तो खड़े खड़े तुम्हें तलाब देगा मौला मौला जी क्या फैजी ने वाकरी नंबर तब्दील कर लिया अपना नहीं जी तो फिर अपने आईशा से क्यूं कहा वो उससे निकल गया कोई मसला है ना इपजी नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं मसले वाली क्या बात हो नहीं बस मैंने खुदी सोचा कि यही बेतर है आईशा से नहीं बात हो तो आपने इसा क्यों सोचा? हमने तो कभी भी आईशा के फैजी से बात करने पर इतराज नहीं किया या कभी भी आईशा को मना नहीं किया फैजी से बात करने से जी हाँ, असल में फैजी ट्रेनिंग पे गया है और वो वहां के किस्से हालो होआ लेके आशा के साथ बैठ जाता और जो वक्त उसने आपके साथ गुजानने आशा बेटी ने उसकी बातों में जाया कर देती बहुत अजीव है आप पैसी को तो मौका चाहिए आशा बेटी से बात करने का जो इतने महीनों से उसने बातें तबाके रखी भी होंगी वो सारी खुल के बैठ जाएगा मैं आज बहुत खुशूनाई पारी आईशा ने मुझे बताया है कि हारिस उसकी हर बात मानता है अल्ला उन दोनों की महबद को हमेशा काइम रखे आमें उसमें ये भी लिखा है कि उसने मेरे साथ बेवफाई करके किसी और के साथ शादी कर लिए अगर ये बात हारिस तक पहुँच गई ना तो वो खड़े खड़े तुमें तलाग देदेगा मैं मैं हारिस को पताती हूँ मैं मैं हारिस को नहीं बता सकती है अला या लाई क्या हो या मेरे साथ मैं तो आज तेक इसको मान में ती कि मुझे किसी नामहरम स्यut помогля अर में जाने कबसे थवाशा कन रही थी हर नामहरम के साथ में ये शर्मों हाय अतारतार हो रहे थे और मुझे अंदाजा भी दिखा थेका मामा तो कि अमठाया नहीं बताए बगहर कोई चारह नहीं मामा ने आइशा से बात करने की कोशिश की थी बजा इसके के वो अपनी गल्ती को एडमिट करें आइशा घर चोड़ के चली गए जाना ही था उसने माजी की गलतिया जब आखे फाड़ के इंसान के सामने आ जायें तो जूट का सहारा नहीं लिया जा सकता मामा तो चाहती थी के हारिस को बताए बगयरी सारा मौमला टल जाए लेकिन अब जब हारिस आईशा को घर में नहीं देखेगा तो उससे सब कुछ बताना पड़ेगा बहुत दुख होगा बिचारे को फुश फेहमियों के सारे पहाड उसी पर आगिरेंगे जिन हवाओं में उड़ रहा था वो ही हवाएं उसे अपनी दुश्मन लगने लगेंगी आईशा को देखकर कोई नहीं कह सकता कि वो लड़की ऐसी है मैंने तो पहले देन ही कह दिया था लेकिन तुम्हारी फैमिली में नेरी बातों को कोई सीरियसली लेता ही नहीं है परिशान नहीं हूँ सब ठीक हो जाएगा मैंसे मामा आईशा क्या हो कि अलगी कुस्तो मताओ मुजी मामा इस परणाओे, वामा वे पिद्दु कर देए बादा मामा वे खिर देए बिरा ने में पर्णाओे अशरा, वामा अच्ए, वामा ने पारना प्याओ आईशा, आईशा आगे को लूँ ममा, आखर उस वीडियो में इससे था क्या? जो इतना तुफान खड़ा हो गया है उसमें कुछ था या नहीं था लेकिन इसमें लिखे कैप्शन और कॉम्में बहुत कुछ था निम्रा मुझे तो दिखाएं वो वीडियो कोई सरुष दिखने की खारिस को तो दिखानी पड़े गे आपको मुझ में हिम्मत नहीं किसी को भी ये वीडियो दिखाने की आईशा ने घर से भागकर ये थाबित कर दिया कि उसमें जो कॉमेंट्स हैं, जो कैप्शन हैं वो बिल्कुल सच है असलाम अलेकूम अलेकूम क्या हुआ अलेकूम इस अल्राइट तुम पहले फ्रेश हो जो बाद में बात करते हैं जी मामा मुझे लगता है कि आईशा ने अभी तरह इसे बताया नहीं किसम उसे बताएगी उसके पास कोई दलील है अपनी सफाई पेश करने की मामा आईशा का है तो मैं बताकर नहीं गई मुझे बताकर गई थी कि ममा की तरफ जा रही है अपनी इन फैक मैंने इस चीए था उसको जाने के लिए बड़ मां से तो आगई थी मेरी बात हुई थी उससे तो वापस चली गई होगी पतानी उसका फोन भी बंद है अरे आप लोग बता क्यों नहीं रहे का गई है वो बता कर गई होगी न आपको हारिस आइशा घर चोकर चली अपनी बख्वास बंद करो तुम जो मुंब आता है बोलती रहती है यू पागल हो गई हो किया तुम हारिस निम्रा ठीक कह रही है जी स्लावली को अंगत आइशा वाई है क्या तुम नहीं जानते हैं वो किस हाल में आई है यहां पर अंगत हुआ क्या है मैटा वो तो बिलकुल बेसुद पड़ी हुई है मुझसे भी बात नहीं कियू सो तुम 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 प्लीज आजाओ फॉर जी मैं मैं बस आ रहा हूँ आईशा, आईशा मेरे बेटा आखे तो कुलो पता हो तुम सही क्या हुआ आईशा, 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 क्या हुआ, कुछ बताओ तुम सही प्लीज पता बाबा, बाबा मैंने कुछ नहीं किया, मुझे नहीं पता उस वीडियो के बारे में पता नहीं किस ने बनाई, कैसे बनाई, मुझे नहीं पता अधिए कौन सी विडियो? कहां देख ली तुमने विडियो? अधिए वायो की विडियो तारी किसी फ्रेंड ने बना ली चुपके और अप्लोड कर दी ओ अईशा अईशा चाथ तुम कुछ जानती नहीं हो तो तो तुम क्यों टेंशन ले रही हो? मामा आपकी बेटी ना महरमों में तब आशा बन गई, मामा तब आशा बन गई अईशा अईशा इदर दो, मेरी बात सुर तुम्हारी बिल्कुल नियत सही थी तुमने कुछ नहीं किया, समझ आई? हाँ? अभणिमा सबिक एंचाने रखने वारा ही, कुछ नहीं होगा आईशन किहनी ने कहरे झा में, तुम्हारी भास जाते देंकिया के मामा उनकी घाए खेलत कवारा है गादी कैष! ह्षा मै, ऐसा कुछ भी नहीं होगा हाँ? अहसा कुछ भी नहीं होगा समझाई, चुपकचा, चुपकचा, चुपकचा नहीं बाजी, सरसे समझाए, मैं आती हो प्रेटा, प्लीज तो रिलेक्स होगा, कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा यह बाटए nouveaux प्रेटा प्रेटा यहतनों, प्रेटा हालो हालो नुशवाद बात कर रही हूं मैं यह क्या किया है आप लोगों ने मेरी बच्ची के साथ हमने? हमने क्या किया है? हमारी आपको मैत अदूल आपकी बेटी ने जौगी है पढ़दे की पीछे की कहुनी तो अब हम जान पाएं खबरदार, खबरदार अगर जो आप लोगों ने मेरी बच्ची पर बहतान लगाया हो तो हम तो चुछ नहीं कह रहे नुजद, दुनिया कह रही है हम लोग मेरी बच्ची के कामल ही नहीं थे वो तो आपके बेटे की खुशकिस्बत ही दी जो मेरी बच्ची उसकी बीवी बन गई लेकिन जिन लोगों के दिल काले होते हैं उनके नसीब भी काले होते है नुजद, मत करो ऐसे बात हैं बात करने दे मुझे क्या कहा आपने? क्या आपका बेटा मेरी बच्ची को तलाग दे देगा? यही कहाना आप मैंशा को ठीक है मैं भी देखती हूँ कि अल्ला का इंसाफ आपके साथ क्या करता है अगर आपके लगाये में वाहियात इल्जामों की विज़े से कि मेरी बच्ची सकून से नहीं जी सकी न तो मेरी बद्वा है कि इंशालला कभी भी आप लोग भी सकून से नहीं रहेंगे आरे साइगा तो उससे फिर बात करना अरे अपने आपको समालो तो कहा है आशा उसी आल पेजा तुमने पहुँचा दिया उसे यहीं देखने आयो न कि मेरी बच्ची के साल में वो तुछ साल में जिसका हम ने कभी सोचा भी नहीं था नही आँटी मैं कुछ नहीं जानता हुआ क्या है अच्छा नहीं जानती अगर नहीं जानते तो असी वक्त वापस पलट जाओ अर ये मेरी बच्ची तो तुम्हारी तारीफे कटने नहीं ढखती थी तुम्हारी मुहब्ध के किसे यकीन से सुनाती थी के मैं मैं उसकी हर बात मान जाती थी मगर तुम लोगों ने उस पर जित्मे वाहियात अलजाम लगाए कि वो को एक लम्हे भी उस गर में नहीं रह सकी अब सुनो तुम हारिस को आइशा से तो मिलने दो ना आपको यकीन है कि ये बात करने आया है उससे अरे तुम्हारी माँ ने तो कहा था फॉन पर कि तुम उसे तलाग दे दोगे क्योंकि दुनिया का कोई भी खेरतमन मर्द एक ऐसी लड़की को बरदाट नहीं कर सकता इसकी वीडियो नेट पर वायरल हो गई हो वीडियो नेट पर वायरल हो गई हो गई है कौन से वीडियो उस है हुआ क्या है अंटी मेरी बेटी की रूख को चली की है तुम लोगों ने उसके पाकिज़ा किरदार पर खीच और उचा लिए तुम लोगों ने अल्लद आला तुम लोगों कभी माप नहीं करेगा देखना कमस कमाशे को मुझे तो बताना चाही था कि हुआ क्या है तो वो इतनी परिशान थी कि उसके हिम्मत नहीं औरी थी किसी से बात करेंगी और तब बताती ना जब उसे यकीन होता कि तुम इसकी बेगुनाही पर इतबार करोगे दूसर अपने आपको समाओ अरे हारिस हारिस बिटा बास सुनो अरे हारिस है अरे हारिस है उसके पाकिसा किर्दार पर खीच और उचा लिये तुम लोगों ने अलाए है अलाट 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 उम लोगों कभी माव नहीं करेंगर देखना और तब बताती ना जब उसे यकीन होता कि तुम इसकी बेगुनाही पर इतबार करोगे अरे तुम्हारी माने तो कहा था फोन पर कि तुम उसे तलाग दोगे असवतार पस सब ठीक हो जेगा क्या हो हारस? आशा नहीं आई साथ की. वो अपने हैंगे. अगल हो गया तुम? यह एक यह वीडियो अगर अपलूड हो गया है तो इसमें उस बेचारी का क्या कुसूर है? उस बैचारी का कुसूर यह है कि वो इस शेटानों की बस्ती में अपने लिए इनसान तलाज कर रही थी तुम अपने होश में तो हो हो हाँ हो मैं ममा होश में ही तू आगी हो ममा इस लड़की को पाकर मैं समझता था कि खुदा ने शायद मुझे खुछ नसीब बना दिया है आज उसे गवाले के बाद मुझे है इसास हो रहा है कि नहीं हम जैसों के नसीब काले के काले ही रहते है इतना ही दुख हो रहा है तुम्हे तो उसे अपने साथ ले आते हैं किस मुझे लेकर आँ उसे इस जहन्नम में वापस क्या कह रहे हो तुम अपने ही घर को जहन्नम कह रहे हो तुम्हें क्या लगता है कि तुमारी बीबी बेकसूर है तुम्हाना कहले ने दीजे मुझे जहीर, मैं मानती हूँ के वो वीडियो आईशा ने अफलोड नहीं किये, लेकिन जिस किसी ने भी की है, वो उसे अच्छी तरह से जानता है और उसकी शादी से बहुत हर्ट भी है, इस वीडियो में जो भी कैप्शन और कॉमेंट से वो आईशा की पाक कि अग्दमनी पर किसी ने सवाल उठाया ना, तो मैं इस घर की बुनियात है लातो हूँ हूँ हारेस, हारेस, हारेस अब इस तरह से परेशान होगे खुद को जिए देने का क्या फाइबा तुम्हें आईशा को साथ लेकि आना चाहिए था ताके फिर उसे याला के कटहरे में खड़ा कर देता, फिर उसे सबके सबाल की जवाब देती परती अगर तुम्हारी महबत का मजबूत हिसार लुटा तो उसे किसी को उजात ने देने की कोई जरूत नहीं थी मैं तो उसका सामने नहीं कर सका बापा सामने नहीं कर सका? क्या मतलब तुम उसे मिलके नहीं आए? उसे यकीन था कि मैं भी ममा की तरह उसे ही कुसुर वार समझू गा वो बहुत खौफ जदा थी कि कहीं मैं उसे तलाग न देतो तब ही तु कह रहा हूं तुम उसे मिलना चाहिए था उसे अपनी महबत का यकीन देना चाहिए था उसके इतमाद बहाल करना चाहिए था मैं समझता था कि महबत में बहुत ताफ़त होती है बाबा लेकिन आज जान गया हो जब हर विजद पर आता है ना तो महबत हार जाती है तरहीं जिसकिसी ने भी यहर्गत की है उसे इसास भी नहीं होगा कि उसने बेचारी आईशा को कितने मुसीबत में करफ़तार कर दिया है एक बार वसे एक बार मुझे बालूब हो जाए कि यह किसने हरकत की है मैं छोड़ूगा नहीं है उसे टेंस मत तेंस मत तेंस मत तेंस मत जिंदगें बहुत से लोग होते हैं जो बगार जाने मुझे दूसरों की जिंदगी अजीरें बना रहे थे इसे मुझे इस बात पे हैरत है कि आश्या के घर में आके किसी ने वीडियो बनाई रहे और उलोग को पुटा भी नहीं सरे घर में आके वीडियो पर रहे? आपने वीडियो देखी है क्या? हाँ, हाँ, तुमारी मा के पास है आपने वीडियो में एक सिंपल सी महंदी की राथ की गरेलू सी वीडियो और नहीं अगे अश्या है बिलीविए ममा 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 मुझे वो वीडियो तेखनी है छोड़ दो अस वीडियो की जान तुमें क्या लगता है कि मैं गलत हूँ? तो ठीके मैं जाकर इसको ले आती हूँ मैं आपसे कह रहा हूँ मुझे वो वीडियो तेखनी है यार वीडियो देखे बगए तुम आउट अफ कंट्रोल हो रहे हो तुम आउट अफ कंट्रोल हो तुम तुमारा क्या हाल होगा दुरगा ना ऐसा कुछ नहीं है उस वीडियो में दिखा हुजा देख लो देख लो बड़ा मान है ना इसको अपनी बीवी की शर्म और हया पर अब ये वीडियो देखने के बाद इसका सारा का सारा मान मिटी में मिल जाएगा क्या हुआ मैंने कहा था ना कि तुम बर्दाश्ट नहीं कर पाओगे और मैं ये भी अच्छी तरह से जानती हूँ कि आशा जानती है किसने ये वीडियो लीग की है आशा उसे जाने ना जाने लेकिन मैं जरूर जानता हूँ क्या मतलब कौन है वो पता था मारेस हारेस जोड़ो हारेस पागतु तुम जोड़ो मा मा जूड़ो इससे पूछे किसने की है वो विडियो अपलाट मुझे क्या पता? में ठो देखे मी नहीं है! को वगई वडिएो जो तुमने मुझे सेंड़ी ती? और क्या होगी? कहा है वडियो गो रहे हुग हुग है?! पुज Hai sage! दिखाए... कहा हिई वडियो थे? वहाँ लेकिन ये वीडियो में इसी तुम्हें बेगि दिया अर्स तुम आइशे से नफरत पे इसकतर निचे गर जाओंगी तो कभी सोच भी नहीं सकता था दा निम्रा निम्रा ये यह अरकत तुम्हारी है मामा मैंने ये विडियो सिर्फ हार इसको बेजी थी, मैं क्यों अप्लोड करूँगी उसे कही? वो सकता है कि कोई दोस्त ने इसको लीग कर तो किसी पे जुर्णाती नहीं है इतनी इसने मुझे बेजी थी मैंने डिलीट कर दी थी इसी ने की अप्लोड है मैंने कौछ नहीं किया है आप रोगों को यकीन करना है तो करें और अगर किसी को यकीन नहीं आ रहा है तो बार बेजाए सच यही है अलो, किंजी, तुम घर आ सकती हो मैंने रोने को छोड़ो, तुम प्लीज घर आजाओ जल्दी इस सब कुछ क्या हो रहा है जहीं अवा, हारिज मुस्से मिले बगार चले गा है कम इसका मुस्से बात तो कर ले थे, पुछते है इसका मतलब दूने अपनी माबा की बातों पे अखीन कर लिया नहीं बीटा, इसी बात नहीं है तुम है हारिस के जिस मुहपत पर यकीन है अगर वो मुहपत वाकी सच्ची है तो हो कभी भी अपनी माँ की बात पर यकीन नहीं करेगा यकीन क्या होता है तुम अच्से बात तकरते है तुम क्यूं परेशान हो रही हो मैंने कहा ना के हारिस जरूर वापस आएगा हाँ बीटा, बेकम साहिब आपको ठीक क्या रही है खुद आप लोगों पे मेरबान है हम सब की दुआएं आपके साथ है रहाँ, इसी से क्या दुश्मनी थी कौन है जो मेरी और हारिस की शादी से इतना नाला है कि इतना गेनोना इंतकाम लिया है शहाँ, मेरी जान ऐसा कुछ भी नहीं है कोई तुम से क्यों इंतकाम लेगा तुम्टे तो कभी किसी इंसान तो क्या किसी जानवर तक को दुख नहीं दे अबना तो तुम पर बहुत महर्बान है देखना वो तुम पर आज भी नहीं आने देगा विशाब ने आपको हर नाम हेरम से चुपाया और अब मेरे बजार तमाशा बन गई नहीं मेरा फैजी ऐसा नहीं कर सकता कि घर के अंदर आकर किसने वीडियो बना ली माईपाजी क्या हो कुछ नहीं मैं सोच रही थी कि आईशा बेटी की तो सहे लिए भी ऐसी नहीं है जो इतना बड़ा दुख देंगी इसे पर कौन हो सकता है फरान तो इतने परिशान है कि आईशा के सामने तक नहीं आ रहे है मेरी बेटी तो इतनी शर्म होया वाली जसकिसी ने भी मेरी बच्ची के साथ ये गिनोरा मजाग किया और इस तरह से इसकी शर्म होया बेदर्दी से नोच कर फेक दिया अल्ला कभी भी माफ नहीं करेगा उसे कभी भी नहीं अल्ला खेर करेगा सब ठीक हो जाएगा किनसे तुम जूट बोल रही हो ना मुझे के अज़रत पढ़िये तुमसे जूट बोले की तेखो वो वीडियो मैने हारस को भीजी थी फिर उसके बाद तुमने मुझे कहा था के तुम्हे देखनी है फिर मैने तुम्हे वाटसब की थी हाँ, I remember मुझे WhatsApp की थी लेकन शादी की मस्रूफयात की वज़ा से वो वीडियो देखना भूल गई मैं और उसके बाद उस वीडियो के बारे मुझे कुछ याद ही ने रहा हाँ, तो अभी देख लो ना तुम्हे याद आजाएगा निम्रा, मैं अपना WhatsApp डेटा सेव नहीं करती, ठीक है? अगर वो वीडियो तुमने भेजी भी थी तो मैंने देखे बगए डिलीट करती ऐसे नहीं हो सकता किंजी देखो, मैंने वो वीडियो तुम दोनों को भेख का डिलीट करती और हर्स नहीं उस वीडियो को सेव नहीं किया अगर उसका मिस्यूज हुआ है तो वो सिफ तुम्हारे फ्वόν से हुआ होगा द्माग ठीक है तुम्हारा अब तुम अपने आपको बचाने के चक्कर मुझे पहसा रही हो मैं तुम्हें नहीं पहसा रही हो तेखो हारिस बहुत गुस्सा है मुझ पर मुझे इस गल्ती के लिए कभी माफ नहीं करेगा यह मुझे समझ नहीं आरा तुम लोग इस वीडियो को ले कितना सीरिस क्यों है वे वे अट्स द बलडी बिग डील यह बात तो तुम जाकर हारिस को समझाओ ना पूरा घर सर पे उठा लिया उसने सुनो मुझे इस मामले से भाय रखो इतनी बड़ी बात नहीं है जितना बड़ा तुम लोग उन्हें तूफान खड़ा कर दिया है I understand के यह एक परसनल विडियो है जो किसी ने मजाक में आकर अपलोड कर दी अब इसको दो चार लोग जो है रिपोर्ट करेंगे तो यह डिलीट भी हो जाएगी यार वजूर में परिशान करके रख दिया मैं जा रही हूँ I'm telling you very seriously, मुझे इस मामले में इन्वाल्व मत करो Keep me out of this अगर वो विडियो तुमने मुझे भीजी भी थी तो मैंने बहर देखें, डिलीट कर दी, सिंपल Bye क्या करूं मैं, कैसे हो सकता है, मेरे पस तो वडियो है ही नहीं किसने किये व अपलोड यह लड़का हमें अपना दुश्मन समझता है जो कुछ हुआ है दुरदाना उसके बाद वो कुछ भी समझे गलोप नहीं है उसने ऐसी हरकत नहीं की, निम्रा ऐसी हरकत नहीं कर सकती जाहीर वीडियो निम्रा ने बनाई और उसी के पास यह वीडियो ना हमारे गले का तौक बनके रह गई है एसी वीडियो तो लड़किया अपनी खुशी से अपलोड कर देती है जाहीर लेकिन आईशा कुछ आदत है इश्यू बनाने की इतनी सी बात का उसने इतना बड़ा इश्यू बना के रख दिया है जुर्दाना आईशा पर जो बेती वह तुम नहीं समझ सकोगी देखो ना जो लड़की अपनी शादी वाले दिन लोगों को तुस्वीरे मनाने से मनाय करने है अगर उसे पता चले कि उसकी वीडियो बनी है और अफलोड भी होगी तो उसमे क्या गुजरेगी सहीर अब इस मसले का हल क्या है ये बताएं पापा आप मेरा यकीन करें मैंने वो वीडियो खुट डिलीट की थी मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती कि मेरी वज़ा से हारिस को कोई प्रॉब्रम हो हम जानते है बिटा तुमने यह हरकत नहीं की मैं हारिस को कॉंटैक करने की कोशिश कर रहे हूं लेकिन उसका नमबर ओफ आ रहा है अ कि जाए मुच से जैसे ककां दे ले लेलेले मैंने वो वीडियो वाली हरकत नहीं की बहए ucर आख यह मैं भी कअवी देर से टाए कर रहा हूं उसके नमबर ओफ जा रहा हूं कि हमें किस बात को खुस्सा दिखा रहा है ओ है निम्रा ने वो वीडियो हारिस को भीजी है, तो उसके दोस्त ने सताने के लिए हारिस को ये वीडियो लीग कर दी होगी, इल्जाम वो निम्रा पे लगा रहा है तो जाना इस तरह की अंदाजे लगा के हारिस को उसके दोस्तों से बदजन बद करोगी बस कर दे, Zaheer. यार, Haris, क्या हो गया यार? बी ब्रेव, यार. यार, Aisha के साथ बहुत बुरा हो गया. और इसके साथ बुरे करने बाले और कोई नहीं, बलके मेरे ही घर के लोग है. नहीं यार, तु बहुत जादा नेगटिवली सोच रहा है. मेरी आंटी से बात हुई और उनने मुझे यकीन दलाया है कि निम्रा ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है. उनको तोन घटी हल दरमात पे यकीन था. जिसकी उज़ेसे आइशा खर छोड़ कर गई थी. यार, Haris, can you relax? मेरी एक बात सुनो, मेरा एक काजन है, वह इन सारे मामलात के इने डील करता है. वह साइबर सेक्यूर्टी के लिए काम करता है. मैं तुझे उसका नंबर देता हूँ, तु एक काम कर वह लिंक निकाल कि उसको भेज दे. I'm sure कि वह कल्पृट को पकड़ लेंगे. तु फिकर निकर यार, इंशाला सब कुछ ठीक हो जाएगा. आई. आई आई. आई आई. आई बटे. नुजएत? जी. बटे. जाहीर आई. Assalamu alaikum. आई. अरे ये क्या कर रहे हैं आप? फरहान, मेरे बास तो अलफाज नहीं हैं लेकिन अगर तुम कर सकते हो तो मुझे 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 बाफ करता हूँ. हैसाब, प्लीज. आप आप शर्मिंदा कर रहे हैं. आप बैठें तो ने तसली से बात करते हैं. बैठें प्लीज, बैठें. मैं, मैं आप लगों से बहुत शल्मसार हूँ. दुर्दाना ने आईशा बैटी के लिए बहुत नजीबा अलफाज इस्तमार किये. वो अलफाज नहीं, खंजर थे जहीर भाई जो सीधा हमारे दिलों पर चलें. जब छोड़ भी इन बातों को. फरान, वो बातें मैंने सुनी हैं. बेटियों की माह होने के बावजूद, जस तरहां उन्होंने हमारी आईशा पर कीचर उच्छा ली, वो बहुती तकलीफते बात है. आप्टी करीमारे, हमारा जर्म तो इससे कहीं बड़ा है जो आप कह रहे हैं. वो विङियो ने मुरारें मनाएंजी है, मैं जा रहे है वो विडियो कीस किस दखी होुगी? कहा कहा तक गई होगी वो विडियों...? जर हारेस होना था, हो हो चुक है. इसमें ना मैं कुछ बदल सकता हूं ना तू कुछ बदल सकता है. और आईशा भाबी की इसमें कोई गलती नहीं है बेतर होगा कि उनको तुम जाके वापस लियाओ तुझे क्या लग रहा है क्या मैं ये समझ रहा हूँ कि आईशा क्यों कोई गलती है आईशा भी वो बेचारी तो खुद मेरे साथ इस रिश्टे में जुटने की सजा भगत रही तेरी वज़ा से नहीं हुआ है यार कुछ तो अपने आपको क्यों इल्जाम दे रहा है हमने अपनी पूरी तरह तसली कर लिए है निम्रा ने वो वीडियो अपलोड नहीं की उसने तो इश्रारत के तौर पे महंदी की रात आईशा से चुपके वो वीडियो बना ली लेकिन पता नहीं वो किस के अथे चड़ी है और उसने अपलोड कर दी अगर आप लुग चाहें तो निम्रा क्याब से और आईशा से खुद माफिमा के की बाई साब मैं माज़र चाहती है लेकिन जब आपकी बच्ची महस शरारत में वो वीडियो बना सकती है तो उसे अपलोड भी कर सकती है लेकिन भावी मेरे पास को सुबूत तो नहीं है लेकिन अपनी बेटी पर इतना येकीन है कि वो जान भूज के अपने भाई और भावी की जिंदीगी की खुशियों को यू बरबाद नहीं कर सकती मैं आपकी किसी दलील को नहीं मान सकती तिल तो मेरा भी नहीं मान था लेकिन दमाह कहता है कि जिस तना जाहीर मेरी बेटी को अपनी बेटी समझ कर इस घर से लेकर गए थे उसके दुखतर्द को उसी तरह से महसूस कह रहे हैं जिस तरह से हूँ अगर इन्हों ने हमारी बेटी को अपनी बेटी समझा होता तो कभी भी निम्रा के बेकुसूर होने की धुहाई ही ना देते हैं अगर आप उसे मुझ्रिम समझती है भावी तो जो चाहिए सेजा दे ले मुझे कोई इतलास नहीं होगा मैं गया ता उससे मिलने जएकि मुझे इतनी हमवत ही नहीं कि मुझ को सामना कर साथ है एल आजा लो जाने कब से तरह देख ली होगे मेरी बात मान उसको जा के लिया शी नेदे आवर इसको जा जुख पर जा है पर बेतर होगा कि तो जा जा एसको जा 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 कर दिल निलत जा कभी दिलना तूटे प्यार में